Good morning friends, welcome to teaching guru तो आज की टोपी में बात करेंगे classification of automobiles के बारे में कि automobiles कितने तरह के होते हैं इसके उपर हमने एक separate video भी बनाई हुई है जिसमें different type of automobiles को हमने आगे classify किया हुआ है तो एक पर यह एक यहां पर structure बनाया हुआ है इसको ध्यान से आप एक पर देख लीजेगा तो आपको असानी से समझ में आ जाएगा कि automobiles कैसे कितने different types के automobiles होते हैं तो इसको थोड़ा सा इंदार्ज कर लेते हैं देखिए automobiles हम start करेंगे इसको थोड़ा सा आप दार्ज कर लेते हैं देखिए सबसे पहले हम automobiles automobiles vehicle होता है जिसको move करवाते है self-propelled mechanism इसमें लगा होता है उसके बाद यह दो तरह के automobiles होते हैं हमारे पास एक होता है goods vehicle जिसमें हम समान लाद कर लेके जाते हैं दूसरा होता हमारे पास passenger vehicle passenger vehicle जिसमें की जो passenger होते हैं यानि की human being होते हैं उसको हम लेके जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर goods वाले में हम किसी भी चीज़ को समान को लेके जाती हैं जो passenger vehicle होते हैं आगे वो दो तरह के होते हैं एक होता है light vehicle एक होता है heavy vehicle light vehicle जैसे की motorcycle लाइट वीक्ल कम वैट वाले और हेवी वैट वाले होंगी कार्स जामार करें उसके फिर्मिठीए लेकल में आगे व दूहरा gör होसुथ आपने बड़ी बड़ी सीटेयो में डबल डाकर बस देखी होंगी, उपर भी पैसेंजर, उसके बाद है, उसके बाद है कोचस ay कोचसетр जैसे यहां पर खरें यह ब्रक्ष कोछ बात करें और आ जो के रीजिवय स्प्लाइब करते हैं जो की डिलीवरी स्प्लाइब करती है यह से दूसरे जगह पर जैसे को refuse आपने कि पार्भी क्लासिफिकेशन हैं यह आपको वीडियो को लाएक कीजी उरजाद अप्टेट वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यू चैनल को सब्स्राइब कीजिए थैंक यू वीडियो देखने के लिए